हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे कि English की translation kaise karte hain. पैराग्राफ है आपके सामने, मैं पढ़ रहा हूं और मैं आपको सिखाऊंगा कि English की translation Hindi में कैसे करेंगे। A blind man lived in a village. Blind कहते हैं अंधे को, ब्लाइंड मैन अंधा आदमी, लिव्ड मीन्स रहता था, इन अ विलेज एक गांव में। अब इसको सही करके बोलेंगे, एक अंधा आदमी एक गांव में रहता था। That village caught fire. That village मतलब उस गांव में या वह गांव, कॉट फायर आग लग गई, यानी उस गांव में आग लग गई। ऑल द पीपल इसका मतलब होता है सभी लोग, रैन अवे यानी भाग गए, लीविंग छोड़कर, द विलेज गांव को, सभी लोग गांव छोड़कर भाग गए। अ लेम मैन, लेम कहते हैं लंगड़े को, लंगड़ा आदमी, एक लंगड़ा आदमी also lived in that village. Also मतलब भी, लिव्ड रहता था, इन दैट विलेज उस गांव में, एक लंगड़ा आदमी भी उस गांव में रहता था। The blind man said to the lame man. Said का मतलब होता है कहा, टू द लेम मैन यानी, यानी लंगड़े से, उस अंधे आदमी ने लंगड़े आदमी से कहा, you have eyes but you can't walk. You have eyes मतलब तुम्हारी आंखें हैं, तुम्हारे पास आंखें हैं, बट लेकिन यू कांट वॉक तुम चल नहीं सकते। I have feet but I can't see. I have feet का मतलब मेरे पास पैर हैं, बट लेकिन आई कांट सी मैं देख नहीं सकता। कम आओ, sit on my shoulders. Sit means बैठना, ऑन माई शोल्डर्स मेरे कंधों पर, आओ और मेरे कंधों पर बैठ जाओ। You will show me the way. You will show तुम दिखाओगे, मी मतलब मुझको, द वे रास्ता, तुम मुझे रास्ता दिखाओगे, एंड आई शैल वॉक और मैं चलूँगा। बोथ ऑफ देम इसका मतलब होता है दोनों, both of them did so दोनों ने ऐसा ही किया, यानी उन दोनों ने ऐसा ही किया। And went out of the village safely, और वेंट आउट का मतलब बाहर निकल गए, ऑफ द विलेज गांव से, सेफली का मतलब सुरक्षित, और वो दोनों गांव से सुरक्षित बाहर निकल गए। अगला पैराग्राफ देखते हैं।
गुड चिल्ड्रन, इसका मतलब होता है अच्छे बच्चे, ओबे देयर एल्डर्स, कहना मानते हैं अपने बड़ों का, यानी अच्छे बच्चे अपने बड़ों का कहना मानते हैं। They always speak the truth, they का मतलब वे, ऑलवेज हमेशा, स्पीक द ट्रुथ सच बोलते हैं, वे हमेशा सच बोलते हैं। They get up early in the morning, get up का मतलब उठना, अर्ली का मतलब जल्दी, इन द मॉर्निंग सुबह को, वे सुबह को जल्दी उठते हैं। आगे है they reach the school at time, they का मतलब वे, रीच का मतलब पहुंचना, द स्कूल स्कूल को, एट टाइम समय पर, वे समय पर स्कूल पहुंचते हैं या पहुंच जाते हैं। They do their school work every day, do means करना, देयर स्कूल वर्क अपना स्कूल का काम, एवरी डे रोज़ाना, वे अपना स्कूल का काम रोज़ाना करते हैं। एवरी डे का मतलब प्रत्येक दिन यानी रोज़ाना। दे आल्सो प्ले, वे खेलते भी हैं, इन दी इवनिंग शाम को, वो शाम को खेलते भी हैं। They love their younger brothers and sisters, वे अपने छोटे भाइयों और बहनों को प्यार करते हैं। यंगर मीन्स होता है छोटा। दे रेस्पेक्ट एल्डर्स, वे अपने बड़ों का सम्मान करते हैं। रेस्पेक्ट होता है सम्मान करना, इज्जत करना, एल्डर्स बड़े। सच चिल्ड्रन ऐसे बच्चे, सच मीन्स ऐसा, ऐसे या ऐसा, ऐसे बच्चे will become great persons one day, ऐसे बच्चे एक दिन महान व्यक्ति बन जाएंगे। आगे है Socrates was a great philosopher of his time. Socrates इसको हिंदी में बोलते हैं सुकरात, वाज अ ग्रेट फिलोसफर एक महान दार्शनिक था, ऑफ हिज टाइम अपने वक्त का, अपने समय का। हिज लाइफ उसकी ज़िंदगी, वाज वेरी सिंपल बहुत ही सिंपल थी, साधारण थी। He taught people in a lovely manner, उसने लोगों को बहुत ही प्यार से समझाया या सिखाया या पढ़ाया। This gradually made him very popular. Gradually का मतलब होता है धीरे धीरे। इससे क्या हुआ कि इससे वह धीरे धीरे पॉपुलर हो गया, मतलब प्रसिद्ध हो गया। The rulers of the country यानी देश के शासक, रूलर्स मतलब शासक, कंट्री मीन्स देश, देश के शासक डिड नॉट बियर इट, यहाँ पर बियर का मतलब होता है बर्दाश्त करना और डिड नॉट आया यानी बर्दाश्त नहीं किया। देश के शासकों से यह बर्दाश्त नहीं हुआ। They gave him death sentence, उन्होंने उसको दे दी। डेथ सेंटेंस का मतलब होता है सज़ाए मौत, यानी उन्होंने उसको सज़ाए मौत दे दी। Students and friends, please like and share this video and don't forget to, don't forget to subscribe my channel. Thanks for watching.